दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि ipl 2024 की शुरुआत होने में महज अब से कुछ ही घंटों का समय बचा है, इसलिए दोस्तों चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के कप्तान फेफ डुप्लेसी ने अपनी फाइनल प्लेइंग 11 का ऐलान कर दिया है। दोस्तों, आपको बता दें कि दोनों ही कप्तानों ने अपनी फाइनल 11 में ऐसे ऐसे खिलाड़ियों को मौका दिया है जिनके नाम शायद आप में से काफी लोग नहीं जानते हैं। दोस्तों, आपको बता दें आखिरकार दोनों ही टीमों में अनसुने नामों का कारण क्या है। दरअसल दोस्तों, दोनों ही टीमों के बड़े-बड़े नाम चोट के चलते अपना पहला मुकाबला नहीं खेलेंगे। वहीं पर दोस्तों csk टीम के कुछ बड़े नाम आईपीएल से रूल्ड आउट हो चुके हैं। उन खिलाड़ियों के नाम है डेविन कॉनवे और मथीसा पथिराना। चलिए दोस्तों, आपको बता दें दोनों ही टीमों की फाइनल प्लेइंग 11, मगर उससे पहले आपको बता दें कि ipl 2024 का पहला बड़ा महामुकाबला कब, कहां और कितने बजे से खेला जाएगा। तो दोस्तों ipl 2024 का पहला मुकाबला चेन्नई में खेला जाएगा। वहीं दोस्तों आपको बता दें कि यह महामुकाबला 22 मार्च को रात 8 बजे से खेला जाएगा। चलिए दोस्तों, अब आपको बताते हैं दोनों ही टीमों की फाइनल 11, मगर उससे पहले आपको क्या लगता है ipl 2024 का पहला महामुकाबला कौन सी टीम जीतेगी? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि आपको यहाँ cricket से जुड़ी हर एक जानकारी सबसे पहले मिलती है। चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको बताते हैं चेन्नई सुपर किंग्स की फाइनल प्लेइंग 11। दोस्तों csk के लिए ipl 2024 में ऋतुराज गायकवाड़ और रची रविंद्र ओपनिंग करते नजर आएंगे। दोस्तों ऋतुराज गायकवाड़ ने csk के लिए ओपनिंग करते हुए बहुत रन बनाए हैं, मगर दोस्तों देखना होगा कि रची रविंद्र अपने आईपीएल डेब्यू में किस तरह का गेम खेलते हैं। दोस्तों नंबर 3 पर csk के लिए एक बार फिर अजिंक्य रहाणे बल्लेबाजी करेंगे। दोस्तों पिछली बार अजिंक्य रहाणे ने अपना नया रोल बखूबी निभाया था। दोस्तों नंबर 4 पर इस बार csk के लिए डार्ली मिचेल बल्लेबाजी करेंगे। दोस्तों आपको बता दें डार्ली मिचेल ने अपनी कंट्री के लिए थैला भर भर कर रन बनाए हैं। अब देखना होगा कि डार्ली मिचेल आईपीएल में किस तरह का प्रदर्शन करते हैं। नंबर 5 पर शिवम दुबे बल्लेबाजी करने आएंगे, पर दोस्तों आप सभी ये जानकर बहुत खुश होंगे कि शिवम दुबे ने अफगानिस्तान के खिलाफ खेली गई टी ट्वेंटी सीरीज में अपनी बल्लेबाजी का काफी अच्छा प्रदर्शन किया था। नंबर 6 पर मोइन अली बल्लेबाजी करने आएंगे। दोस्तों आपको बता दें मोइन अली 2023 से पहले csk के लिए नंबर 3 पर बल्लेबाजी करने आते थे, लेकिन अब देखना होगा कि मोइन अली इस साल फिनिशर की भूमिका निभा पाते हैं या नहीं। नंबर 7 पर रविंद्र जडेजा अपनी बल्लेबाजी का जलवा बिखेरते नजर आएंगे। दोस्तों ipl 2023 के फाइनल मुकाबले की लास्ट 2 बॉल पर चौका और छक्का मारकर csk को 5वीं बार आईपीएल विजेता बनाया था। नंबर 8 पर बल्लेबाजी करने आएंगे महेंद्र सिंह धोनी। दोस्तों एम एस धोनी की बल्लेबाजी देखने के लिए csk के फैन काफी ज्यादा एक्साइटेड हैं। नंबर 9-10 पर शार्दुल ठाकुर और दीपक चहर तेज गेंदबाजी का मोर्चा संभालेंगे। नंबर 11 पर महेश तीक्ष्णा स्पिन गेंदबाजी का जिम्मा संभालेंगे। दोस्तों csk के इम्पैक्ट खिलाड़ी की भूमिका मुकेश चौधरी निभाएंगे। दोस्तों चोट के चलते मुकेश चौधरी पिछले साल आईपीएल का एक भी मुकाबला नहीं किया। चलिए दोस्तों अब एक नजर डालते हैं rcb की ताबड़तोड़ playing 11 पर। दोस्तों rcb के लिए एक बार फिर विराट कोहली और फैफ डुप्लेसी ओपनिंग करते नजर आएंगे। दोस्तों आपको बता दें ये दोनों ही बल्लेबाज अपनी बल्लेबाजी के दम पर टीम को जिताने का दम रखते हैं। नंबर तीन पर रजत पाटीदार rcb के लिए बल्लेबाजी करेंगे। दोस्तों आपको बता दें रजत पाटीदार का मौजूदा फॉर्म खराब है, मगर ये खिलाड़ी बहुत ज्यादा ही खास है। नंबर चार पर महिपाल लोमरोर बल्लेबाजी करने आएंगे। दोस्तों महिपाल लोमरोर भी अच्छे बल्लेबाज हैं। नंबर पांच पर ग्लेन मैक्सवेल बल्लेबाजी करने आएंगे। दोस्तों मैक्सवेल के बारे में बताने की कोई जरूरत नहीं है। नंबर छह पर कैमरन ग्रीन बल्लेबाजी करने आएंगे। दोस्तों आपको बता दें कैमरन ग्रीन ने अपना पिछला आईपीएल एमआई की टीम से खेला था और काफी अच्छा प्रदर्शन भी किया था। नंबर सात पर दिनेश कार्तिक rcb को फिनिशिंग देने के लिए आएंगे। दोस्तों आपको बता दें दिनेश कार्तिक का पिछला सीजन काफी खराब गया था, मगर इस साल उम्मीद करेंगे कि दिनेश कार्तिक अपना बेस्ट दें। नंबर आठ पर करण शर्मा स्पिन गेंदबाजी का जिम्मा संभालेंगे। नंबर नौ, दस, ग्यारह पर अल्जारी जोसेफ, मोहम्मद सिराज और आकाशदीप तेज गेंदबाजी का मोर्चा संभालेंगे। वहीं दोस्तों rcb के इम्पैक्ट खिलाड़ी अनुज रावत रहेंगे। तो दोस्तों आपने दोनों ही टीमों की playing 11 देख ली है, तो आपको क्या लगता है दोनों ही टीमों में से किस टीम की playing 11 ज्यादा खतरनाक है और कौन सी टीम ipl 2024 का पहला मुकाबला जीतेगी? नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर।